अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर पा रहे होंगे। तो बेटा आज ये हमारी सेकंड वीडियो होगी ICT की, ठीक है। आज का हमारा टॉपिक होगा कंप्यूटर। इसमें हम बात करेंगे कंप्यूटर के मीनिंग के बारे में, उसके टाइप्स के बारे में, उसके यूजेस के बारे में। तो बच्चों ये वीडियो को लास्ट तक देखना, लाइक करना मत भूलना। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। ठीक है, कंप्यूटर है क्या? Computer English का वर्ड है, ठीक है। इसे हम हिंदी में संगणक कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा इसे? संगणक, ठीक है। इसे हम हिंदी में क्या कहते हैं? संगणक, ठीक है। बच्चों जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि शायद ही ऐसा कोई फील्ड हो जहाँ पे कंप्यूटर का कोई यूज़ ना हो। आप अगर बैंक जाते होंगे तो वहाँ से पैसा निकालते, ठीक है, वहाँ पे भी कंप्यूटर का यूज़ करना पड़ता है आपको। आप अगर पोस्ट ऑफिस जाते हो वहाँ पे स्पीड पोस्ट से आपको कोई मतलब डॉक्यूमेंट्स भेजना है या कुछ चीज़ स्पीड पोस्ट के पोस्ट के द्वारा आपको सेंड करनी है तो वहाँ पे भी आप कंप्यूटर का यूज़ देखोगे, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज़, अगर आप ये वीडियो देख पा रहे हो तो ये भी किसकी वजह से पॉसिबल है? कंप्यूटर की वजह से पॉसिबल हो, हो पाया है, ठीक है। तो ज़्यादातर जगहों पर बिना कंप्यूटर के काम नहीं चल सकता। तो यह कंप्यूटर है क्या, आइए जानते हैं कंप्यूटर के बारे में। क्या है कंप्यूटर? कंप्यूटर का उपयोग लगभग हर क्षेत्र में तेज गति से अंकगणितीय गणना करने के लिए किया जाता है, ठीक है बेटा। पहले किया जाता था, ठीक है। पहले इसका जो उपयोग है सिर्फ मैथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए इसका उपयोग किया जाता था, ठीक है। लेकिन अब क्या है, इसका जो एरिया है वो ब्रॉड हो गया, काम करने का एरिया इसका ब्रॉड हो गया। सिर्फ कैलकुलेशन ही नहीं, आज के टाइम में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो गई जो बिना कंप्यूटर के हो ही नहीं सकती, ठीक है। आप ड्राइंग ले लीजिए, म्यूज़िक सुनना हो गया आपका, गेम्स खेलना हो गया, ठीक है। तो इस तरह से कंप्यूटर शब्द की गणना कंप्यूट से ली गई, जिसका अर्थ है गणना करना, ठीक है। जो कंप्यूट का क्या मतलब होता है बेटा? गणना करना, ठीक है। कंप्यूटर शब्द लिया गया कंप्यूट से, और कंप्यूट का मतलब होता है गणना करना। जहाँ शुरू में कंप्यूटर एक प्रोग्राम करने योग्य मशीन था, मशीन है, ठीक है। एक कंप्यूटर की दो प्रमुख विशेषताएं होती हैं, क्या क्या होती है आइए देखते हैं। एक तो यह है एक अच्छी तरह से परिभाषित तरीके से निर्देशों के एक विशिष्ट सेट का जवाब देता है और यह निर्देशों की एक पूर्व सूची दर्ज को निष्पादित कर सकता है, ठीक है। यानी कि मतलब अगर हम इससे कोई इन, कोई भी इनपुट डालते हैं, ठीक है, उस प्रकार का हमें आउटपुट मिलेगा, ठीक है। अगर हम कोई क्वेश्चन करते हैं उस प्रकार का हमें एक आंसर मिल जाएगा बिना किसी आ, मतलब किसी साइड के या बिना किसी राय के, एक बिल्कुल जो संतुलित आंसर वो हमें इससे प्राप्त हो सकता है, ठीक है।
अब देखते हैं कंप्यूटर के क्या क्या लक्षण होते हैं। कंप्यूटर एक सेकंड में कई मिलियन निर्देश यानी गणना कर सकता है। जो कंप्यूटर है वो एक सेकंड में यानी कि एक दो ही वो कैलकुलेशन कर पाएगा, लोट्स ऑफ कैलकुलेशन वो कर सकता है, ठीक है। कुछ ही नहीं, सिर्फ बहुत सारी, मतलब कई मिलियन कैलकुलेशन कर सकता है, ठीक है। जैसे अब ये देखते क्या है, M F L O P S, ठीक है, यानी इसका ये फुल फॉर्म है किसकी, मिलियन फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशंस प्रति सेकंड, ठीक है बेटा। ये फुल फॉर्म आप लोग ये नोट कर लेना, इसे याद कर लेना। के एम आई पी यानी मिलियन निर्देश प्रति सेकंड में निर्दिष्ट कंप्यूटर की गति, ठीक है, ये कंप्यूटर की गति को नापने की इकाई है। अब देखते बेटा इसकी सटीकता क्या है। कंप्यूटर तकनीक अच्छी तरह से स्थिर है, ठीक है, और कंप्यूटर के गलत परिमाण परिणाम देने की संभावना बहुत कम होती है। यानी कि जो कंप्यूटर की कंप्यूटर होता है वो पूरी तरह से आ, बोल सकते हैं हम एक वैध है, ठीक है। मतलब जो इसका कोई भी ये रिजल्ट देगा, अगर हम कोई इनपुट डालते तो पॉसिबल है हमें, मतलब 99.9% पॉसिबल है कि उसका आंसर सही होगा, ठीक है। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हम कोई गलत आउटपुट डाल देते हैं, फिर हमें इनपुट जो है वो गलत मिलता है, ठीक है। तो ऐसा बहुत ही रेयर केसेस में होता है। तो ये बिल्कुल क्या है, एकदम सटीकता रखता है, ठीक है। क्या बेटे, सटीकता इसका सबसे प्रमुख गुण है, सबसे मेन चीज़ यही है, एक सटीकता देता है, ठीक है। यह लगातार उच्च सटीकता की डिग्री के साथ किया जाता है, ठीक है। बहुमुखी क्या बेटा, तो बहुमुखी बहुमुखी प्रतिभा होती है इसकी। एक ही कंप्यूटर का उपयोग विभिन्न एप्लीकेशन के लिए किया जा सक किया जा सकता है, ठीक है। ठीक है, आप मतलब कंप्यूटर से आप मूवीज़ भी देख सकते हो, आप कंप्यूटर के द्वारा म्यूज़िक भी सुन सकते हो, आप कंप्यूटर के द्वारा अपने बहुत सारे ऑफिस के वर्क भी कर सकते हो, ठीक है। आप अपनी स्टडी भी कंप्यूटर से ही कर सकते हो और गेम्स वगैरह खेल सकते हो। तो कंप्यूटर क्या बहुत सारी चीज़ों का मल्टी डायमेंशनल है, ठीक है, बहुमुखी प्रतिभा। अब देखते बेटा इसका भंडारण क्या है। एक कंप्यूटर अपनी मेमोरी में बड़ी मात्रा में डेटा स्टोर कर सकता है, ठीक है। मतलब बहुत सारी चीज़ों को वो स्टोर स्टोर कर सकता है, स्टोरेज है होता है ये इसका, ठीक है बेटा। मतलब मान के चलिए आपको कुछ मूवीज़ उसमें स्टोर करनी है, म्यूज़िक है, कुछ डॉक्यूमेंट्स जो आपको स्टोर करने हैं, बुक्स वगैरह पीडीएफ फॉर्म में आप ये सभी उसमें क्या स्टोर कर सकते हो। जैसे कि कोई अक्षर हो गया, ठीक है, कोई आ, मतलब इमेज हो गई, फ़ोटो हो गई, साउंड्स हो गई, ये सभी क्या आप उसमें स्टोर कर सकते हो, ठीक है बेटा। तो आप कंप्यूटर के लक्षण जान गए। अभी देखते हैं कंप्यूटर संगठन क्या है। कंप्यूटर मुख्य रूप से ये पांच कार्य होते हैं कंप्यूटर के बेटा, जिन्हें कंप्यूटर करता है, ठीक है। मुख्य रूप से पांच कार्यों का संचालन करता है। कौन कौन से देखते हैं ज़रा। इनपुट के माध्यम से डेटा या निर्देश को स्वीकार करता है, ठीक है। मतलब हम जिस प्रकार का इनपुट डालेंगे हमें उस प्रकार से आउटपुट देगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ठीक है, हम इन, हमारे इनपुट का वो स्वीकार करके जो आउटपुट सही निकलता, सही आंसर होगा, वो हमें प्रदान करेगा। फर्स्ट तो ये हो गया। सेकंड क्या है, स्टोर डेटा, यानी किसी भी डेटा को वो स्टोर करता है, ठीक है, मतलब सीडी में होता है, रोम, रैम, ठीक है, ये बहुत सारी चीज़ होती है जिसमें वो सी डी, डी वी डी, इन सभी में वो अपना क्या डेटा को स्टोर करता है, मेमोरी होती है, ठीक है। थर्ड क्या होता है बेटा, उपयोगकर्ता द्वारा आवश्यक डेटा संसाधित करे, ठीक है, मतलब जो यूज़र होते हैं वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से किसी भी डेटा को चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग उसमें थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं। फोर्थ क्या बेटा, आउटपुट के रूप में परिणाम देता है, ठीक है, ये क्या जिस प्रकार का हम मतलब इनपुट डालेंगे उसे हम ये आउटपुट के रूप में उसमें हमें परिणाम देगा, ठीक है, हमें इस प्रकार का रिजल्ट मिलेगा। तो ये हो गया आउटपुट के रूप में हमें कोई भी रिजल्ट प्रदान करता है। और बेटा लास्ट क्या है इसका, एक कंप्यूटर के अंदर सभी कार्यों को नियंत्रित करता है, ठीक है, मतलब जो कंप्यूटर है उसके अंदर बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है, बहुत सारे कार्य एक साथ में किए जा सकते हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ों पर ये मतलब कंट्रोल भी रखता है। अब देखते हैं इसका अलग अलग करके इनपुट क्या होता है। अभी वन सेकेंड, यह कंप्यूटर सिस्टम में, वन सेकेंड बेटा, यह कंप्यूटर सिस्टम में डेटा और प्रोग्राम दर्ज करने की प्रक्रिया है, ठीक है। हम किस प्रकार से किसी भी डेटा को उसमें स्टोर कर सकते हैं, कोई प्रोग्राम को किस प्रकार से स्टोर कर सकते हैं, दर्ज कर सकते हैं, यह उसकी एक प्रक्रिया है, ठीक है बच्चों। क्या है फिर से देखते हैं, कंप्यूटर सिस्टम में डेटा और प्रोग्राम दर्ज करने की प्रक्रिया है। नियंत्रण इकाई यानी कंट्रोल यूनिट क्या है, देखते हैं सीयू। इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग और स्टोरेज की प्रक्रिया कंट्रोल यूनिट नामक एक इकाई की देखरेख में की जाती है, ठीक है। मतलब ये जो इनपुट है, आउटपुट है, प्रोसेसिंग है, स्टोरेज है, ये सभी क्रिया जो प्रोसेस है ये किसके उसमें की जाती है अंडर में, ये कंट्रोल यूनिट यानी सीयू के अंडर में सभी चीज़ें की जाती है। आउटपुट हो गया आपका, इनपुट हो गया, प्रोसेसिंग, स्टोरेज, ये सभी चीज़ें। यह निर्णय लेता है कि कब डेटा प्राप्त करना शुरू हो, हो जाए और कब इसे रोका जाए, ठीक है, कब डेटा को देना है और कब इसको रोकना है, कहाँ स्टोर किया जाए आदि, ठीक है। ये सभी चीज़ें ये मतलब यही जो कंट्रोल यूनिट है यही इन सब चीज़ों पर अपना नियंत्रण रखती है, यही डिसाइड करती है। यह कंप्यूटर के सभी ऑपरेशनों के चरण दर चरण प्रसंस्करण पर ध्यान रखता है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप कंप्यूटर क्या काम कर रहा है, कौन सा ऑपरेशन कहाँ पर किस तरह से कार्य कर रहा है, ये सभी चीज़ों पर ध्यान रखता है। नेक्स्ट क्या है बेटा, मेमोरी यूनिट। कंप्यूटर का उपयोग डेटा और निर्देशों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है, ठीक है। मेमोरी मेमोरी का क्या मतलब है, किसी भी चीज़ को स्टोर करने के लिए मेमोरी का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो मतलब कंप्यूटर के जो उपयोग करने के लिए जो जो डेटा है, कौन कौन से निर्देश है, ठीक है, इन सभी को एक जगह स्टोर करने के लिए।
अंकगणितीय तर्क इकाई यानी A L U, arithmet arithmetical logic unit, ठीक है, द्वारा किए गए प्रमुख संचालन इसके अतिरिक्त है। क्या क्या है बेटा, कौन कौन से जो अर्थमेटिक जो काम होते हैं अर्थमेटिक वाले, अंक गणित वाले, एक तो घटाव, गुणा, भाग, तर्क और तुलना, ये सभी चीज़ें किसके द्वारा होती है, बाय कंप्यूटर। आउटपुट क्या है, यह उपयोगी जानकारी प्राप्त करने के लिए डेटा से परिणाम तैयार करने की प्रक्रिया है, ठीक है। अगर हमने कोई यूज़फुल इंफॉर्मेशन है वो प्राप्त करनी है तो डेटा से हम हम किस प्रकार का इनपुट डालेंगे और उसके बाद में कंप्यूटर हमें किस प्रकार का आंसर देगा, ठीक है, यही क्या हो गया बेटा, आउटपुट, ठीक है, क्या हो गया, आउटपुट। कंप्यूटर सिस्टम के एएलयू और सीयू को संयुक्त रूप से संयुक्त रूप से सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के रूप में जाना जाता है। क्या बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, वन सेकेंड, हाँ अब देखिए, कंप्यूटर सिस्टम के एएलयू यानी अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट यूनिट जो है और सीयू को, ठीक है, कंट्रोल यूनिट को संयुक्त रूप से क्या बोला जाता है, सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है बेटा, सीपीयू बोला जाता है, ठीक है। सीपीयू सिर्फ एक ही कोई जो इसका कोई उपकरण नहीं है, ठीक है, दो चीज़ें हैं ये, एएलयू और सीयू मिलकर सीपीयू का निर्माण करते हैं, ठीक है। सीपीयू क्या होता है बेटा, आप आप सभी स्टार्टिंग से बचपन से पढ़ते आ रहे हो, सीपीयू क्या होता है, ये किसी भी कंप्यूटर का माइंड होता है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है हमारी बॉडी में, हमारा माइंड, ठीक है। माइंड अगर हमारा काम नहीं करेगा तो हमारी बॉडी सारी बेकार है। उसी तरह से अगर कंप्यूटर में सीपीयू ढंग से काम नहीं कर रहा तो वो कंप्यूटर एकदम बेकार है, ठीक है। तो इस तरह से सीपीयू क्या है, किसी भी कंप्यूटर का माइंड होता है। अभी देखते हैं बेटा कंप्यूटर का वर्गीकरण किस प्रकार से किया जाता है, किस प्रकार के कितने प्रकार के जो कंप्यूटर होते हैं। कंप्यूटर को आमतौर पर आकार और शक्ति द्वारा निम्नानुसार वर्गीकृत किया जाता है, ठीक है। हालांकि हालांकि जो इसमें काफ़ी ओवरलैप है। आइए देखते हैं, कंप्यूटर वर्गीकरण के बीच अंतर आमतौर पर प्रौद्योगिकी अग्रिम रूप में छोटे होते हैं, जिससे छोटे और अधिक शक्तिशाली और लागत अनुकूल घटक बनते हैं, ठीक है। मतलब जो पहले कंप्यूटर थे वो काफ़ी बड़े बड़े होते थे, लेकिन और मतलब जो उनमें काफ़ी लागत लगती थी, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता गया कंप्यूटर का जो साइज़ है वो इंक्रीज़ होता गया, घटता गया, ठीक है। और उनमें फिर उसके बाद में लागत वगैरह उसमें कम लगने लगी। आइए देखते हैं कुछ, जैसे निजी कंप्यूटर यानी इसे पीसी भी बोलते हैं बेटा।
क्या है? निजी कंप्यूटर यानी पीसी। पीसी क्या होता है देखते हैं। माइक्रो प्रोसेसर पर आधारित एक छोटा, ठीक है, क्या है? एक छोटा एकल उपयोगकर्ता कंप्यूटर, यानी जो पीसी का यूज़ है कोई एक इंसान ही, एक बंदा ही इसका यूज़ कर सकता है। माइक्रो प्रोसेसर के अलावा एक व्यक्तिगत कंप्यूटर में डेटा दर्ज करने के लिए एक कीबोर्ड होता है, उसमें सूचना प्रदर्शित करने के लिए मॉनिटर होता है, और क्या होता है, डेटा बचाने के लिए एकल एक भंडार भंडारण उपकरण होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं पर्स ये जो पर्सनल कंप्यूटर क्या होता है, निजी कंप्यूटर, एक छोटा यानी सिंगल यूजेज कंप्यूटर होता है, और इसमें क्या है, एक कंप्यूटर की तरह ही इसमें कीबोर्ड होता है, और उसमें किस प्रकार से सूचनाओं को दिखाया जाए, दर्शाया जाए, एक मॉनिटर होता है उसके लिए, और डेटा बचाने के लिए उसकी स्टोरेज क्षमता होती है, ठीक है। डेटा को इकट्ठा करने के लिए जैसे C D, D V D, ROM, RAM, ठीक है, ये सब चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट चीज़ देखते हैं बेटा, वर्क वर्क स्टेशन क्या है। एक शक्तिशाली एकल उपयोगकर्ता कंप्यूटर, ठीक है, मतलब एक एकल उपयोगकर्ता तो पीसी भी है, लेकिन ये क्या इससे कहीं ज़्यादा पावरफुल है। एक केंद्र, एक कार्य केंद्र द्वारा क्या होता है, इसमें एक व्यक्तिगत कंप्यूटर की तरह है, लेकिन इसमें अधिक शक्तिशाली माइक्रो प्रोसेसर और उच्च गुण गुणवत्ता वाला मॉनिटर होता है, ठीक है। मतलब होता तो ये सिर्फ सिंगल यूज़ के लिए ही है वर्क स्टेशन, लेकिन क्या बेटा इसमें अधिक साल इसका जो माइक्रो प्रोसेसर प्रोसेसर वो ज़्यादा पावरफुल होता है, और क्या इसकी जो गुणवत्ता क्वालिटी है वो ज़्यादा बेटर होती है, ठीक है, मॉनिटर की। अब देखते हैं बेटा मिनी कंप्यूटर क्या होता है। एक बहु उपयोगकर्ता कंप्यूटर जो एक साथ दस से सैकड़ों उपयोगकर्ता का समर्थन करने में सक्षम है, ठीक है। मतलब मिनी कंप्यूटर ऐसी चीज़ होती है कि जैसे ये पीसी हो गया, ठीक है, इस पर कोई एक बंदा इस पर कार्य कर सकता है, लेकिन मिनी कंप्यूटर पर एक साथ में दस से ज़्यादा मतलब सैकड़ों जो उपयोगकर्ता एक साथ में इस पर कार्य करने में सक्षम है, ठीक है, बहुत सारे लोग इस पर कार्य कर सकते हैं। अभी देखते हैं बेटा सुपर कंप्यूटर क्या क्या होता है। एक अत्यंत तेज कंप्यूटर जो प्रति सेकंड लाखों निर्देशों पर का प्रदर्शन कर सकता है, ठीक है। मतलब सुपर कंप्यूटर का मतलब होता है ये एक ऐसा कंप्यूटर होता है कि जो कुछ एक सेकंड में हम मतलब बहुत लॉट्स ऑफ अगर हम उसमें कमांड दें तो उन सभी को फॉलो कर सकता है, ठीक है। तो इसे हम सुपर कंप्यूटर कहते हैं, ठीक है। तो आप सुपर कंप्यूटर, कुछ सुपर कंप्यूटर्स के नाम बताओगे कमेंट करके। आगे देखते बेटा, एनालॉग कंप्यूटर क्या होते हैं। एक एनालॉग कंप्यूटर स्वीकार करता है, प्रक्रिया करता है और निरंतर अखंड यानी डेटा उत्पन्न करता रहता है, ठीक है। एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है बेटा, जैसा आपने कभी हॉस्पिटल्स में देखे होंगे कि वो जो मशीन चलती रहती है इस सॉरी बेटा, ठीक है, मशीन्स चलती रहती हैं, ठीक है, तो वो क्या हमेशा जो है वो निरंतर कंटिन्यू काम करती रहती है, ठीक है, और हमें उनसे इंफॉर्मेशन मिलती रहती है कि मेरे याद नहीं आ रहा क्या बोलते हैं, चलो देखते हैं बाद में, ठीक है बेटा। तो वो इस तरह की कुछ ना कुछ सूचनाएं देते रहते हैं अबाउट मरीज के बारे में, जो पेशेंट है उसके बारे में कुछ ना कुछ सूचनाएं हमें मिलती रहती है कि अभी कम जो पेशेंट की क्या कंडीशन है, कुछ टाइम बाद उसकी कंडीशन कैसी होगी, ठीक है, तो हमें लगातार उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहती है। कंप्यूटेशन को भौतिक मात्राओं जैसे लंबाई, वोल्टेज, करंट आदि के साथ भी किया जाता है, ठीक है, इस बारे में भी इन ये बताता है। अब देखते हैं बेटा डिजिटल कंप्यूटर क्या होता है। एक डिजिटल कंप्यूटर स्वीकार करता है प्रक्रिया और असतत यानी असतंत डेटा का उत्पादन करता है, ठीक है। जो एक कंप्यूटर होता है डिजिटल कंप्यूटर होता है, वो क्या करता है, बहुत सारी प्रक्रियाओं को, ठीक है, मतलब और डेटा को उत्पादित करता है, ठीक है, उत्पन्न करता है, पैदा करता है। संख्यात्मक अंकों जैसे असतत मात्राओं के साथ संगणना की जाती, ठीक है, उन अंकों के साथ में या फिर उन डिजिट के साथ में जिनकी गणना पॉसिबल नहीं होती, उनकी सभी की इसमें डिजिटल कंप्यूटर में उनकी भी गणना की जा सकती है। सामान्य fax machine, electronic calculator, digital उपकरण इसी का उदाहरण है। क्या क्या बेटा डिजिटल कंप्यूटर में क्या क्या आता है? सामान्य फैक्स मशीन हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कैलकुलेटर, ये सभी क्या आ गया डिजिटल कंप्यूटर, ठीक है, डिजिटल कंप्यूटर इनका उपकरण का उदाहरण है। बेटा एक क्वेश्चन अभी आप बताओगे इसका आंसर क्या होगा, ए एल यू का क्या मतलब है बताना बेटा ज़रा, ए एल यू का मतलब बताओ मुझे, मैंने आंसर छुपा दिया, ठीक है। ए एल यू का क्या मतलब है, अमेरिकन लॉजिक यूनिट, ठीक है। ये कई बार मतलब सिर्फ ये नहीं कि नेट के एग्जाम में और भी बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम में पूछा गया। वैकल्पिक स्थानीय इकाई या फिर वैकल्पिक तर्क इकाई या फिर अंकगणितीय तर्क इकाई, क्या है बेटा इसका आंसर? अंकगणितीय तर्क इकाई, ठीक है, यानी अर्थमेट अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट, ठीक है। ए एल यू मतलब A for arithmetic logic unit, ठीक है। अब देखो बेटा, पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी के रूप में नामित है, क्या है बताओ जरा, सूचना सोसाइटी या फिर प्रौद्योगिकी सोसाइटी, मध्यस्था सोसाइटी या फिर गैर कृषि सोसाइटी। तो इसमें क्या होगा बेटा, सूचना सोसाइटी, ठीक है, information society, post industrial society, ठीक है। अभी बेटा हम कंप्यूटर का थोड़ा सा इतिहास जानेंगे।
सिर्फ उतनी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इसके डीपली नहीं जाएंगे, तो सिर्फ आपको भी उतनी चीज़ों पे ध्यान देना, ठीक है, जितना कि पूछा जाता है एग्जाम में, उसको ध्यान में रखते हुए इतना ही करेंगे। सबसे देखते हैं बेटा, सबसे पहले मार्क आई कंप्यूटर। क्या है बेटा ये? Mark I computer, mark I computer, ठीक है। क्या होता है इसका जो टाइमिंग था वो 1937 से 1944 तक है, ठीक है बेटा। ये आप टाइमिंग इसका याद रखना। मार्क आई कंप्यूटर को स्वचालित अनुक-, अनुक्रम नियंत्रित कैलकुलेटर भी कहा जाता है, ठीक है, मतलब खुद से चलने वाला, जो पहली पूरी तरह से स्वचालित गणना मशीन थी, ठीक है। मतलब यही पहली एक मशीन है जो, अ, मतलब सेल्फ, सेल्फ थी, ठीक है, अपना आप चलने वाली मशीन थी। इसे हार्वर्ड के प्रोफेसर हावर्ड एकेन द्वारा विकसित किया गया था। अच्छा, जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है उनके प्रोफेसर थे हावर्ड एकेन। कौन थे बेटा? हावर्ड एकेन, जिनके द्वारा इसे विकसित किया गया, ठीक है, मार्क आई कंप्यूटर। यह पांच बुनियादी अंकगणितीय ऑपरेशन जैसे कि जोड़, घटाव, गुणा, भाग और तालिका संदर्भ, ठीक है, डाटा वगैरह के बारे में, ये इन सब के बारे में इन चीज़ों को कर सकता था, जोड़ सकता था, घटा सकता था, ठीक है, मल्टीप्लाई, ऐड कर सकता था, सब्ट्रैक्ट कर सकता था, ठीक है, डिवाइड हो गया, तालिका वगैरह, ये मतलब चार्ट वगैरह, ये इन सभी चीज़ों की गणना कर सकता था। आगे देखते हैं बेटा कंप्यूटर के अंतस। ये टाइमिंग इसकी 1935 से 1942 तक, ठीक है। पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर भौतिकी और गणित के प्रोफेसर डॉक्टर जॉन विंसेंट अटनस द्वारा विकसित किया गया, ठीक है। ये अंतस है कंप्यूटर का नाम है, ठीक है, जो कि भौतिक और गणित के प्रोफेसर थे। कौन थे बेटा? डॉक्टर जॉन विंसेंट, ठीक है, इनके द्वारा इसे विकसित किया गया। एक होता एनिक, ठीक है, A E N I A C, ठीक है। इसका टाइमिंग देख लीजिए एक बार आप। इसका टाइमिंग जो इसका टाइम एरिया जो है, टाइम एरा है इसका 1943 से 1946 तक, ठीक है, थ्री इयर्स के लिए। Electronic numerical integrator and calculator, ठीक है। फुल फॉर्म क्या बेटा? फुल फॉर्म आ जाती है कई बार एग्जाम में, और मोस्टली जो यहाँ से आती है वो फुल फॉर्म से आती है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा देख लेना। क्या है? Electronical numerical Electronic numerical integrator and calculator. फिर से देखिए, electronic numerical integrator and calculator, ठीक है। पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, क्या था ये? पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था एन एक, ठीक है। क्या था बेटा ये? पहला एन आई ए सी, ठीक है, ये पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। E N I A C ने लगभग, यानी एन एक भी बोल सकते हैं हम इसे, इसे लगभग 19,000 वैक्यूम ट्यूबों का इस्तेमाल किया गया, ठीक है। जब इसका निर्माण किया गया तो 19,000 वैक्यूम ट्यूबों का इसमें इस्तेमाल किया गया और इसे लगभग 800 वर्ग फुट के कमरे में रखा गया, ठीक है। इतना बड़ा इसका साइज था कि लगभग 800 वर्ग फुट के कमरे में इसे रखा गया। अभी देखते बेटा क्या, E D S A C, ठीक है, इसका टाइम पीरियड है बेटा 1947 से 1949 तक। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? E for electronics, D for dairy, S for storage यानी संग्रहण, और ए फॉर ऑटोमेटिक और सी फॉर कंप्यूटर, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स, डेयरी, संग्रहण, स्वचालित कंप्यूटर, ठीक है बेटा। इसे किसने बनाया था? कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में प्रोफेसर मॉरिस विल्कस, ठीक है, द्वारा विकसित पहला संग्रहित निर्देश कंप्यूटर है, ठीक है। किसके द्वारा? मॉरिस विल्कस द्वारा पहला, ठीक है। एवडेक A V D I C D A C, ठीक है बेटा। अभी से देखते हैं हम क्या है ये। बेटा आप इनका टाइम पीरियड ज़रूर अच्छे से ये याद रखना और नोट कर लेना आप लोग इसे। 1946 से 1952 तक, ठीक है। E V D A C electronic असतत परिवर्तनीय स्वचालित कंप्यूटर, ठीक है। इसका ये हिंदी में फुल फॉर्म हो गया। एक संग्रहित निर्देश कंप्यूटर है जो प्रोफेसर जे प्रिस्पर ये है एस्कर्ट द्वारा विकसित किया गया, ठीक है बेटा। इसको किस किन्होंने बनाया था? ये ऑटोमेटिक कंप्यूटर था जिसको जिसका निर्माण किया था प्रोफेसर जे प्रिस्पर एस्कर्ट द्वारा, ठीक है। यूनिवेक, यूनिवेक यानी U N I V A C, इसका बेटा जो टाइम पीरियड है वो है 1951, ठीक है। जनगणना ब्यूरो द्वारा विकसित लगभग एक दशक के लिए जनगणना ब्यूरो में पहले यूनिवेक यानी यूनिवर्सल स्वचालित कंप्यूटर का उपयोग किया गया, ठीक है।
इस प्रकार के कंप्यूटर फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर होते हैं। अच्छा, क्वेश्चन बन सकता है कि फर्स्ट जनरेशन वाला कंप्यूटर कौन सा, उसमें यूनिवैक भी दे दिया जाएगा आपको, एविडेक हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें दे दी जाएंगी। तो आपका आंसर क्या होगा, यूनिवैक। क्या बेटा, यूनिवैक। फुल फॉर्म क्या है इसकी, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ठीक है, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ठीक है। इन्हें फर्स्ट जनरेशन वाले कंप्यूटर भी कहते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए एक वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया जाता है, ठीक है। मतलब इसमें इलेक्ट्रिसिटी को कितना कंट्रोल करके कितना उसमें फ्लो दिया जाए उसका, ये सभी चीज़ें इस, इसके लिए वैक्यूम ट्यूब का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। आगे देखते हैं, दूसरी पीढ़ी को 1959 के आसपास में पेश किया गया, ठीक है। कब किया गया बेटे इसे, 1959 के आसपास में सेकंड जो स्टेज आ, आ जाती वो है। ये ट्रांजिस्टर छोटे और अधिक विश्वसनीय, ठीक है, क्या होते हैं इनसे जो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर थे इनसे थोड़े से छोटे हो जाते हैं। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर से जो तेज हैं वो तेज होते हैं, छोटे और विश्वसनीय होते हैं, मतलब उनसे फास्ट हो गए और ज़्यादा रिलायबल हो गए, ठीक है। आगे क्या बेटा, तीसरी पीढ़ी का कंप्यूटर आईसी तकनीक पर आधारित था, ठीक है बेटा। अच्छा, क्वेश्चन बन रहा है कि तीसरी पीढ़ी का जो ये था वो कौन सी टेक्निक पर आधारित था, कौन, कौन से टेक्निक पर बेस्ड था वो, तो वो आईसी पर। 1964 में आईबीएम द्वारा पेश किया गया सिस्टम कौन सा, 360 तीसरी पीढ़ी का कंप्यूटर था। अच्छा बेटा, ये चीज़ आप नोट कर लेना, अच्छे से याद रखना, ठीक है। आईबीएम ने पेश किया था जो थर्ड जनरेशन वाला कंप्यूटर था, जो दूसरी पीढ़ी की तुलना में छोटा हो गया और भी तेज हो गया और अधिक विश्वसनीय, ठीक है। जैसे जैसे इनका जो टाइम पीरियड है वो बढ़ता गया, मैंने जैसे पहले बताया आपको कंप्यूटर का जो साइज़ है वो इंक्रीज होता गया, घटता गया, वो ज़्यादा फास्ट हो गए और ज़्यादा रिलायबल यानी ज़्यादा विश्वसनीय हो गए, ठीक है। और जो फोर्थ पी फोर्थ पीढ़ी का यानी चौथी पीढ़ी का फोर्थ जनरेशन का जो कंप्यूटर था बेटा वो 1975 के आसपास में पेश किया गए, जो कि L S I chips large scale integrated circuit पर आधारित थे, ठीक है बेटा। जो ये फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर थे किस पर आधारित थे, एल एल एस आई यानी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड सर्किट पर आधारित थे, जो बहुत छोटे होते थे, बहुत शक्तिशाली, तेज और सस्ते होते थे, ठीक है। ठीक है, जैसे ये फोर्थ जो जनरेशन के थे बहुत तेज़ हो गए थे, छोटे भी हो गए थे और क्या है शक्तिशाली यानी पावरफुल थे उनके मुकाबले में, और तेज़ हो गए और क्या हो गए सस्ते भी थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, वैज्ञानिक जो है आज के टाइम में पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर के विकास पर काम कर रहे हैं, ठीक है। आज के टाइम में क्या है जो साइंटिस्ट है वो लगे हुए हैं इसके विकास करने में, जो वास्तविक दुनिया के कारण खुफिया क्षमता और प्राकृतिक भाषाओं में समझ सकता है, ठीक है।
मतलब कि जैसे आजकल रोबोट्स वगैरह बन गए हैं तो इन्हें हम पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर का भी दर्जा दे सकते हैं। करें कि क्या होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, तो किसी भी कंप्यूटर के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम का होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। बिना ऑपरेटिंग सिस्टम के हम किसी भी कंप्यूटर को संचालित नहीं कर सकते। जैसे कि आपकी बॉडी, ठीक है, कोई भी एक ह्यूमन बॉडी है, उसमें सब कुछ तो है, लेकिन अगर उसके अंदर से उसके सोल निकाल दें, मतलब उसकी आत्मा को निकाल दें, तो क्या वो वर्क पाए वर्क कर पाएगी? ठीक इसी प्रकार से जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो किसी भी कंप्यूटर की जान होता है, ठीक है, उसकी आत्मा होता है। तो ये इतना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि इसके बिना कंप्यूटर वर्क ही नहीं कर सकता। ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, जो किसी भी प्रोग्राम को चलाने के लिए ज़रूरी होता है। कोई भी प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के लिए जब चला जाता है तो सबसे पहले वो ये इसी के पास जाता है, किसके पास? ऑपरेटिंग सिस्टम के संपर्क में आता है और उसके बाद ही जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे कंप्यूटर मशीन से जो एग्जीक्यूशन के लिए भेजता है, ठीक है। किसी भी जो कमांड है उसको सूचना में बदलता है। यह पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है और साथ ही साथ उसे व्यवस्थित करने का भी कार्य करता है। मतलब जो है कि ऑपरेटिंग सिस्टम होता है यही जो पूरा ये है, पूरा जो सिस्टम है कंप्यूटर का, इसको व्यवस्थित करता, मैनेज करता और इसका मतलब इसका मैनेज करता है, ठीक है, और व्यवस्थित करता है, ठीक है। अभी देखते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम यानी ओएस, यानी इसे शॉर्ट में बोल देते हैं ओएस प्रोग्राम का एक संग्रह है जो कंप्यूटर सिस्टम में सभी हार्डवेयर और अन्य संसाधनों को नियंत्रित करता है, ठीक है बेटा। क्या एक वन सेकेंड, एक संग्रह है, ठीक है, स्टोरेज है जो जितने भी कंप्यूटर सिस्टम है मतलब हार्डवेयर और अन्य संसाधन सभी को ये कंट्रोल करता है, ठीक है। ये ऐसे वर्क करता है जैसे हमारे बॉडी में हमारा माइंड वर्क करता है। बिना ऑपरेटिंग सिस्टम जो कंप्यूटर, कोई भी कंप्यूटर वो बेकार है। ऑपरेटिंग सिस्टम सीपीयू, मेमोरी और इनपुट और आउटपुट डिवाइस को संचालित और नियंत्रित करता है। मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा ही सीपीयू वर्क करेगा, ठीक है, मेमोरी भी इसी के अकॉर्डिंग वर्क करेगी, इनपुट आउटपुट भी इसी से वर्क करेंगे। तो कह सकते हैं कि हम जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये इसकी साउल और इसका मतलब माइंड दोनों ही हो, होता है, ठीक है। कुछ लोकप्रिय ऑपरेटिंग सिस्टम है लिनक्स, ठीक है बेटा, ये आप बहुत ज़्यादा पॉपुलर है लिनक्स, ठीक है। उसके अलावा Windows operating system, V M S O S four hundred, ठीक है, ए आई एक्स आदि इसमें शामिल है, ठीक है बेटा। कौन कौन से फिर से देखना, Linux, Windows operating system, V M S O S four hundred या फिर ए आई एक्स, ठीक है। ये आप लोग ये देख लेना, क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान रखना। आगे देखते हैं इसमें अच्छा, ये देखते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम के कुछ महत्वपूर्ण कार्य होते हैं, वो कौन-कौन से हैं, ठीक है। वैसे तो ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत सारे कार्य करता है, लेकिन उनमें से प्रमुख कौन-कौन से, एक तो स्मृति प्रबंधन यानी मेमोरी को मैनेज करता है, ठीक है, जो उसकी स्टोरेज क्षमता है कंप्यूटर की उसको मैनेज करता है। प्रोसेसर प्रबंधन यानी कि जो कोई भी कमांड है उसको कैसे सूचना में परिवर्तित किया जाएगा, कैसे इंफॉर्मेशन में उसे चेंज किया जाएगा, इस बारे में भी ऑपरेटिंग सिस्टम कार्य करता है। नेक्स्ट क्या होता है बेटा, डिवाइस प्रबंधन, ठीक है, डिवाइस को कैसे मैनेज किया जाएगा, ठीक है, ताकि वो सही ढंग से वर्क कर पाए, तो ये भी किसका काम है, ऑपरेटिंग सिस्टम का। और फाइल प्रबंधन, ठीक है, मतलब किसी भी फाइल को किस तरह से मैनेज किया जाएगा, किस आ, कौन से मतलब किस फॉर्मेट में उसे रखा जाएगा, ये सभी चीज़ें, मतलब फोल्डर कौन कौन से होंगे, ये सभी चीज़ें कौन डिसाइड करेगा, ऑपरेटिंग सिस्टम। और क्या है, कंप्यूटर की सुरक्षा, सबसे मेन क्या है इसके, कंप्यूटर की सुरक्षा करना भी ऑपरेटिंग सिस्टम का ही कार्य है, ठीक है बेटा। ये ध्यान से देखना आप लोग, नोट्स भी बनाना साथ के साथ में, ताकि आपको एग्जाम टाइम में कोई प्रॉब्लम ना आए। आगे देखते हैं बच्चों, <clears throat> सॉरी, ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार देखते हैं क्या क्या, कितने प्रकार का होता है ऑपरेटिंग सिस्टम और क्या क्या होते हैं। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, एक बैच ऑपरेटिंग सिस्टम के उपयोगकर्ता सीधे कंप्यूटर के साथ बातचीत नहीं करते, ठीक है, मतलब जो यूज़र होते हैं बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में वो सीधे कंप्यूटर के साथ नहीं जुड़ते, बल्कि प्रत्येक उपयोगकर्ता एक ऑफलाइन डिवाइस जैसे कि पंच कार्ड अपनी, वन सेकेंड बेटा, ठीक है, एक पंच का पंच लाइन के द्वारा, ऑफलाइन डिवाइस के द्वारा पंच कार्ड से कंप्यूटर को जोड़ते, ठीक है, जो कि कंप्यूटर उसे बाद में ऑपरेट करता है, ठीक है। प्रसंस्करण की गति देने के लिए समान आवश्यकता वाली नौकरियों को एक साथ बांधा जाता है और समूह के रूप में चलाया जाता है, ठीक है। आपने जैसे बड़ी बड़ी कंपनीज में देखा होगा कि जब वहाँ पे वर्कर आते हैं तो वो पंच कार्ड होता है, ठीक है, वहाँ पे पंचिंग कर देते वो अपनी, और कंप्यूटर के द्वारा कंप्यूटर ही डिसाइड करता है जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है कि मतलब क्या टाइमिंग रहा उस वर्कर का आने का, ठीक है, और किस टाइम मतलब पूरा जो उसका मैनेज करके वो बता देता है, सिर्फ एक का ही नहीं बहुत सारे लोगों का। तो क्या हो गया, वो डायरेक्ट उससे मतलब कंप्यूटर को उन्होंने डायरेक्ट मतलब उससे जो डायरेक्ट उससे कनेक्टेड नहीं हुए बल्कि पंच कार्ड के द्वारा, ठीक है बेटा। अभी नेक्स्ट क्या, टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। देखते क्या है time sharing operating system. Sharing ऐसी तकनीक है जो एक ही समय में एक विशेष कंप्यूटर प्रणाली का उपयोग करने के लिए कई लोगों को विभिन्न टर्मिनलों पर स्थित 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 करने में सक्षम बनाती है, ठीक है। टाइम शेयरिंग या मल्टीटास्किंग मल्टीग्राउंडिंग का तार्किक विस्तार है, ठीक है। क्या है, मतलब जब बहुत सारे जो यूज़र है, ठीक है, कंप्यूटर को यूज़ करने वाले लोग हैं, वो बहुत सारे एक ही समय में विशेष कंप्यूटर प्रणाली का उपयोग करने के लिए, ठीक है, किसी एक विशेष पर्टिकुलर कंप्यूटर प्रणाली का उपयोग करने के लिए बहुत सारे टर्मिनलों पर क्या वर्क करने के लिए उसे सक्षम बनाती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा लोड लेने के लिए उसे सक्षम बना देती है। तो यही क्या हो गया बेटा, टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही टाइम में, ठीक है, मतलब एक इसे मतलब मल्टीटास्किंग जो होता है, एक साथ में बहुत सारे काम करना, ठीक है, ये इसी का विस्तार है, ठीक है। आगे क्या है बेटा, वितरित ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या है ये? वितरित ऑपरेटिंग सिस्टम। वन सेकेंड, हाँ जी, देखिए इसमें क्या होता है, वितरित सिस्टम यानी जो कई रियल टाइम एप्लीकेशन और कई उपयोगकर्ता की सेवा के लिए केंद्रीय प्रोसेसर का उपयोग करते हैं, ठीक है। मतलब जो लोग होते हैं कई बार क्या होता है किसी भी एप्लीकेशन के लिए, ठीक है, कई लोगों को कई बार एक एप्लीकेशन की एक ही टाइम में आवश्यकता पड़ जाती है, ठीक है, या फिर एक सेंट्रल प्रोसेसर का वो उपयोग करते हैं। डाटा प्रोसेसिंग नौकरियों को तदनुसार प्रोसे, प्रोसेसर के बीच वितरित कर दिया जाता है। तो ठीक है, उनको किस प्रकार से बांटा जाएगा आपस में, किस प्रकार से मतलब जो है उनका किस प्रकार से डिवाइड किया जाएगा, इस सभी को ये चीज़ें ऑपरेट करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम, वितरित ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है बेटा। अब नेक्स्ट क्या है बेटा, नेटवर्क नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम। एक नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम एक सर्वर पर चलता है। किस पर? जो नेटवर्क नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम है ये किस पर? सर्वर पर चलता है। और सर्वर को डेटा, उपयोगकर्ता समूहों, सुरक्षा, एप्लीकेशन और अन्य नेटवर्क कार्यों को प्रबंधित करने की क्षमता प्रदान करता है। जो नेटवर्किंग है, ठीक है, नेटवर्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये किसी सर्वर पर चलता है और सर्वर के माध्यम से ही जो कोई भी यूज़र होता है, ठीक है, वो डेटा प्राप्त करता है, ग्रुप्स में जो है देखता है, ग्रुप्स देखता है वो बहुत सारे, और कंप्यूटर की सुरक्षा किस प्रकार होगी यही वो डिसाइड करता है नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम। एप्लीकेशन क्या क्या होंगी और दूसरे जो नेटवर्किंग कार्य उन सभी को प्रबंधित यानी मैनेज करता है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, अच्छा ये हो गया, ठीक है। नेटवर्क के ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरणों में क्या क्या है देखते हैं, इसके एग्जाम्पल क्या क्या है नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ सर्वर 2003, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ सर्वर 2008 और Unix, Linux, Mac OS X और नोवल नेटवेयर और बीएसडी शामिल है, ठीक है। क्या क्या है? Microsoft Windows server 2003, Microsoft Windows server 2008, Unix, Linux, Mac OS X और नोवल नेट नेटवेयर और क्या है बीएसडी शामिल है, ठीक है।
अभी आगे देखते हैं रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है बेटा। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम का one second, real time operating system एक वास्तविक समय प्रणाली को एक डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम के रूप में परिभाषित किया गया है, ठीक है। मतलब जो एक वास्तविक समय प्रणाली है उसको एक डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम के लिए मतलब उसके जो अर्थ में उसे बात की जाती है कि किस प्रकार से एक ही समय में, ठीक है, एक रियल टाइम में डाटा का किस प्रकार से प्रोसेसिंग किया जाएगा, ठीक है, इस बारे में, जिसमें आदानों को संसाधित करने और प्रतिक्रिया करने के लिए समांतराल इतना छोटा होता है कि यह पर्यावरण को नियंत्रित करता है, ठीक है। मतलब जो इसमें जो डाटा को भेजा जाता है एक साथ में, बहुत सारी चीज़ें एक साथ में इनपुट इनपुट के द्वारा, ठीक है, इनपुट की जाती है, तो वो उस टाइम में टाइम इतना कम होता है, इन सभी चीज़ों को भी ये ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें इसे कंट्रोल करता है। आगे क्या बेटा, अब इसके वन सेकेंड सॉरी, अभी देखते हैं बेटा ऑपरेटिंग सिस्टम के क्या क्या गुण होते हैं, ठीक है, क्या क्या क्वालिटीज़ होती है, इसके बारे में हम बात करते हैं, इसकी क्वालिटीज़ के बारे में। वन सेकेंड, क्या होता है बेटा, पहले सबसे पहले बै, बैच प्रसंस्करण, ठीक है। बैच प्रोसेसिंग एक ऐसी तकनीक है जिसमें एक ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोसेसिंग शुरू कर होने से पहले एक बैच में प्रोग्राम और डेटा को एक साथ इकट्ठा करता है, ठीक है। मतलब कि कोई भी कार्य करने से पहले जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये कोई भी प्रोसेसिंग शुरू करने से पहले जो डेटा है, ठीक है, और प्रोग्राम है उसको एक साथ में इकट्ठा कर लेता है ताकि बाद में दिक्कत ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो। बहुकार्यण यानी मल्टीटास्किंग, ठीक है, एक ही समय में एक कंप्यूटर में दो या दो से अधिक प्रोग्राम का चलना, ठीक है। मतलब आप उसमें म्यूज़िक भी सुन रहे हो, ठीक है, आप कोई अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी उससे फिल कर रहे हो, आप अपना कुछ भी मतलब कंप्यूटर से गेम भी खेल रहे हो, तो ये सभी क्या है एक समय में जो एक से ज़्यादा या दो से ज़्यादा, ठीक है, इतने कार्य करना, ये क्या हो गया मल्टीटास्किंग यानी बहुकार्यण। मल्टीटास्किंग का उपयोग कंप्यूटर के सभी संसाधनों को यथासंभव समय पर काम कर आ, काम पर रखने के लिए किया जाता है, ठीक है, कि जो सभी इसके जो सभी मतलब फोल्डर्स है, सभी जो इसके पार्ट्स है वो ढंग से काम करें। उपयोगकर्ता ऑपरेटिंग सिस्टम या सीधे किसी प्रोग्राम को निर्देश देता है और तत्काल प्रतिक्रिया प्राप्त करता है, ठीक है। किसी भी ऑपरे, ऑपरेटिंग सिस्टम को वो डायरेक्ट जो यूज़र है वो कमांड देता है और उस जस्ट के जस्ट उसी टाइम उसी टाइम क्या है वो उसकी जो मतलब क्या आउटपुट निकल के आ रहा है उसका क्या प्रतिक्रिया होगी वो उसे प्राप्त कर लेता है। आगे क्या बेटा, ओएस मल्टीटास्किंग को इस तरह से हैंडल करता है कि यह एक ही समय में कई ऑपरेशन या कई प्रोग्राम्स को हैंडल कर सकता है, ठीक है। मतलब ये जो मल्टीटास्किंग है, ओएस जो मल्टीटास्किंग को इस तरह से उसे कंट्रोल कर लेता है या इस तरह से उसे मैनेज करता है कि आप एक टाइम में म्यूज़िक भी सुन सकते हो, आप गेम भी खेल सकते हो उसी टाइम पे, और भी बहुत सारे काम कर सकते हो, ठीक है। मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम को टाइम शेयरिंग सिस्टम के रूप में भी जाना जाता है। हाँ बेटा देखो ये फैक्ट है, जो मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको टाइम शेयरिंग सिस्टम के नाम से भी जाना जाता है। क्या? मल्टी मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम यानी टाइम शेयरिंग सिस्टम, दोनों एक ही है, ये ध्यान रखना आप लोग। आगे क्या बच्चों, ये ऑपरेटिंग सिस्टम एक उचित मूल्य पर एक कंप्यूटर सिस्टम का इंटरैक्टिव उपयोग प्रदान करने के लिए विकसित किए गए थे, ठीक है। क्या है ये, मतलब एक सभी को उचित मूल्य पर कंप्यूटर सिस्टम का जो इंटर इंटरैक्टिव उपयोग है वो सभी को प्राप्त हो जाए, इसलिए विकसित किया गया था। आगे क्या बच्चों, एक समय साझा ऑपरेटिंग सिस्टम सीपीयू शेड्यूलिंग की अवधारणा का उपयोग करता है, ठीक है। प्रत्येक उपयोगकर्ता को एक समय साझा सीपीयू के एक छोटे हिस्से के साथ प्रदान करने के लिए बहु प्रोग्रामिंग करता है, ठीक है। ये वही चीज़ है कि एक ही टाइम में बहुत सारी चीज़ें एक साथ में करना। आगे क्या बच्चों, प्रत्येक उपयोगकर्ता के पास स्मृति में कम से कम एक अलग कार्यक्रम, ठीक है। मतलब जितने भी यूज़र है सबकी जो मेमोरी में कुछ ना कुछ अलग अलग फोल्डर्स है, ठीक है। अपने अकॉर्डिंग वो अपनी सुविधा के हिसाब से अलग अलग चीज़ फाइलें वो फॉर्मेट बना लेते हैं। बहु बहुक्रमादेशन, ठीक है, मल्टी ऑर्डरिंग, मतलब प्रोसेसर को सा, साझा करते समय जब दो या दो से अधिक प्रोग्राम एक ही समय में मेमोरी में रहते हैं तो उसे मल्टी ग्रोमिंग भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा? मतलब बहुक्रमादेशन, यानी कि जब दो या दो से अधिक प्रोग्राम एक ही समय में मेमोरी में होते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? मल्टी ग्रोमिंग, ठीक है, मल्टी ग्रोमिंग। मल्टी प्रोग्रामिंग एक एकल साझा प्रोसेसर मानता है, ठीक है। मल्टी प्रोग्रामिंग नौकरियों को व्यवस्थित करके सीपीयू उपयोग को बढ़ाता है ताकि सीपीयू को निष्पादित करने के लिए हमेशा एक हो, ठीक है। मतलब जो ये ये है मल्टी प्रोग्रामिंग, ठीक है, ये सीपीयू का जो उसका यूज़ उसको फास्ट करता, बढ़ाता है, ठीक है, ताकि उसमें कोई एरर की कोई गुंजाइश ना रह जाए, कोई गलती ना हो जाए। आगे क्या बेटा, ऑपरेटिंग सिस्टम एक समय में कई नौकरियों को मेमोरी में रखता है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारे वो काम एक साथ में करता है, ठीक है। और जो मतलब क्या कह सकते हैं हम, बहुत सारी ये फाइल्स हो गई, ठीक है, आपका म्यूज़िक हो गए, आप कई सारी मूवीज़ भी रख सकते हो, तो उनको क्या मेमोरी में रखता है, ठीक है, स्टोरेज में रखता है।
हाँ आगे क्या बेटा, नौकरियों का यह सेट जॉब पूल में रखी गई नौकरियों का सबसेट है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम पिक करता है और मेमोरी में किसी एक कार्य को निष्पादित करना शुरू कर देता है, ठीक है। मतलब किसी भी जिस चीज़ को हम सेलेक्ट करेंगे माउस के द्वारा तो उससे क्या है, जो कार्य है वो शुरू हो जाएगा, ठीक है। मल्टीटास्किंग ये ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा, sorry. Multi programming operation operating system memory प्रबंधन कार्यक्रमों का उपयोग करके सभी सक्रिय कार्यक्रम और सिस्टम संसाधनों की स्थिति की निगरानी करता है, ठीक है। अरे जो multi multi programming operating system है, ये क्या है, मतलब जो जैसा आपकी सीडी वगैरह हो गई, ठीक है, इनके मैनेज मैनेजिंग के लिए कार्यक्रमों का उपयोग करके सभी सक्रिय कार्यक्रम और सिस्टम संसाधनों की स्थिति पर की निगरानी करता है कि ताकि सभी फंक्शन सही से कार्य कर रहे हैं या नहीं, ठीक है, ये चीज़ें ये देखता है ताकि यह सुनिश्चित सुनिश्चित हो सके कि सीपीयू कभी निष्क्रिय नहीं जब तक कि कोई भी प्रक्रिया ना हो, ठीक है, कि सीपीयू तब तक ना थक जाए या तब तक वो मतलब डिस्चार्ज ना हो जाए जब तक कि कोई उसका काम रह ना गया हो, ठीक है। ये सब चीज़ें कौन मैनेज करता है, ये मल्टी प्रोग्रामिंग। आगे जब कोई प्रक्रिया निष्पादित होती है, यानी जब कोई कार्य होता है तो यह आमतौर पर केवल एक बहुत ही कम समय के लिए निष्पादित होता है, इससे पहले कि वन ज़ीरो निष्पादित करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। और मदरबोर्ड क्या है बेटा, देखते हैं। मदरबोर्ड कंप्यूटर के सभी हिस्सों को एक साथ जोड़ने के लिए एकल मंच के रूप में कार्य करता है, ठीक है। मदरबोर्ड आपको तब दिखाई देता है जब आप कंप्यूटर को खोल कर देखते हो, ठीक है। तो उसमें बहुत सारे हिस्से होते हैं, बहुत सारे उसके पार्ट होते हैं जो आपस में एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं, ठीक है, जुड़ जाते हैं, ठीक है। ये क्या है, इनके लिए एकल मंच प्रदान करता है, ठीक है, एक जगह प्रदान करते हैं। एक मदरबोर्ड में क्या क्या होता है, सीपीयू, मेमोरी, क्या क्या होता है बेटा, CPU, memory, hard drive, optical drive, video card, sound card और अन्य और भी बहुत सारे कार्ड होते हैं जो कि सीधे केबल के माध्यम से इसे जोड़ता है। इसे कंप्यूटर की रीढ़ माना जाता है, ठीक है। क्या बेटा ये क्या है कंप्यूटर की रीढ़, मदरबोर्ड। क्या है बच्चा, मदरबोर्ड, ठीक है। मदरबोर्ड जैसा आप लोगों की मदर होती है, ठीक है, वो आपकी रीढ़ होती है इस तरह से, ठीक है, मदरबोर्ड। आगे क्या बेटा, मदरबोर्ड के मामले को मामले के अंदर देख रखा गया है कि और मतलब पूर्ण ड्रिल किए गए छेद के माध्यम से छोटा सिकंजा के साथ में सुरक्षित रूप से जुड़ा हुआ, ठीक है। इसका अंदर कुछ फंक्शन होता है जिसके द्वारा ये आपस में कनेक्टेड रहते हैं और सेफ रहते हैं। मदरबोर्ड में सभी आंतरिक घटकों को जोड़ने के लिए पोर्ट होते हैं, ठीक है। जितने भी ये पार्ट्स होते हैं सबको जोड़ने के लिए कुछ ना कुछ स्पेस होता।